Hello my future birds, welcome back to my channel. आज हम करने वाले हैं कक्षा दसवीं का विषय हिंदी का पाठ thele par Himalaya के प्रश्न उत्तर टर्म टू के लिए। तो शुरू करते हैं। इस पाठ के लेखक हैं डॉक्टर धर्मवीर भारती। तो सबसे पहले वो प्रश्न देखते हैं जिनके उत्तर हमें एक या दो पंक्तियों में देने होते हैं। पहला प्रश्न है, लेखक कौसानी क्यों गए थे? तो इसका उत्तर आ जाएगा, हिमालय की बर्फ को बहुत निकट से देख पाने के लिए लेखक कौसानी गए थे। अगला प्रश्न है, बस पर सवार लेखक ने साथ साथ बहने वाली किस नदी का जिक्र किया है? तो इसका उत्तर आ जाएगा, बस पर सवार लेखक ने साथ साथ बहने वाली कोसी नदी का जिक्र किया है। अगला प्रश्न है, कौसानी कहाँ बसा हुआ है? तो उसका उत्तर आ जाएगा, सोमेश्वर की घाटी के उत्तर में जो ऊंची पर्वतमाला है उस पर बिल्कुल शिखर पर कौसानी बसा हुआ है। अगला प्रश्न है, लेखक और उनके मित्रों की निराशा और थकावट किसके दर्शन से छूमंतर हो गई? तो उसका उत्तर आ जाएगा, लेखक और उनके मित्रों की निराशा और थकावट हिम दर्शन से छूमंतर हो गई। अगला प्रश्न है, लेखक और उनके मित्र कहाँ ठहरे थे? तो इसका उत्तर आ जाएगा, लेखक और उनके मित्र डाक बंगले में ठहरे थे। आगे है, दूसरे दिन घाटी से उतरकर लेखक और उनके मित्र कहाँ पहुंचे? तो उसका उत्तर आ जाएगा, दूसरे दिन घाटी से उतरकर लेखक और उनके मित्र बैजनाथ पहुंचे, जहां गोमती नदी बहती है। अगला प्रश्न है, बैजनाथ में कौन सी नदी बहती है? इसका उत्तर आ जाएगा, बैजनाथ में गोमती नदी बहती है। आगे हम वो प्रश्न देखेंगे जिनके उत्तर हमें तीन या चार पंक्तियों में देने होते हैं। तो पहला प्रश्न है, लेखक को ऐसा क्यों लगा जैसे वे ठगे गए हैं? तो उसका उत्तर आ जाएगा, कौसानी के अड्डे पर जाकर जब बस रुकी तो छोटा सा बिल्कुल उजड़ा सा गांव और बर्फ का कहीं नाम निशान न देखकर लेखक को ऐसा लगा जैसे वे ठगे गए हैं। अगला प्रश्न है, सबसे पहले बर्फ दिखाई देने का वर्णन लेखक ने कैसे किया है? तो उसका उत्तर आ जाएगा, लेखक को सबसे पहले बर्फ बादलों के टुकड़े जैसी लगी थी, जिसका अजब सा रंग था, ना सफेद ना रुपैला और ना ही हल्का नीला, पर तीनों का ही आभास देता हुआ रंग था। फिर अचानक लेखक के मन में विचार आया कि हिमालय की बर्फ़ को ही बादलों ने ढांप रखा है। उसे ऐसा लगा कि जैसे कोई छोटा सा बाल स्वभाव वाला शिखर बादलों की खिड़की से झाँक रहा है। अगला प्रश्न है, खान सामे ने सबको खुशकिस्मत क्यों कहा? तो उसका उत्तर आ जाएगा, क्योंकि उनके आते ही उन्हें बर्फ़ दिखाई दे गई थी। उनसे पहले चौदह टूरिस्ट वहाँ आए थे। वे हफ़्ते भर बर्फ़ का इंतज़ार करते रहे, लेकिन उन्हें बर्फ़ नहीं दिखी थी। इसलिए खान सामे ने सब मित्रों को खुशकिस्मत कहा। अगला प्रश्न है, सूरज के डूबने पर सब गुमसुम क्यों हो गए थे? तो उसका उत्तर आ जाएगा, सूरज के डूबने पर सब गुमसुम इसलिए हो गए थे क्योंकि जिस हिम दर्शन की आशा में वे काफ़ी समय से टकटकी लगाकर देख रहे थे, उनकी यह इच्छा मिट्टी में मिल गई थी। अगला प्रश्न है, लेखक ने बैद्यनाथ पहुंचकर हिमालय से किस रूप में भेंट की? तो इसका उत्तर आ जाएगा, लेखक ने बैद्यनाथ पहुंचकर देखा कि वहाँ पर गोमती नदी बह रही थी। गोमती की उज्जवल जल राशि में हिमालय की बर्फीली चोटियों की छाया तैर रही थी। लेखक ने इस जल में तैरते हुए हिमालय से जी भरकर भेंट की। आगे हम वो प्रश्न देखेंगे जिनके उत्तर हमें छह या सात पंक्तियों में देने होते हैं। तो पहला प्रश्न है, कोसी से कोसानी तक में लेखक को किन किन दृश्यों ने आकर्षित किया? तो उसका उत्तर आ जाएगा, सुडौल पत्थरों पर कलकल करती हुई कोसी, किनारे के छोटे छोटे सुंदर गाँव और हरे मखमली खेत। अगला पॉइंट है, सोमेश्वर की सुंदर घाटी। तीसरा छोटे छोटे पहाड़ी डाकखाने, चाय की दुकानें और कभी कभी कोसी या उसमें गिरने वाली नदी नालों पर बने हुए पुल। अगला, सोमेश्वर घाटी के उत्तर में ऊँची पर्वतमाला जिसके शिखर पर बसा कोसानी। अगला, पर्वतमाला के अंचल में पचासों मील चौड़ी कत्यूर की घाटी। अगला, हरे मखमली कालीनों जैसे खेत, सुंदर घेरों की शिलाएँ काट कर बने हुए लाल लाल रास्ते, जिनके किनारे सफ़ेद सफ़ेद पत्थरों की कतार और इधर उधर से आकर आपस में उलझ जाने वाली बेलों की लड़ियों से नदियाँ। अगला है हरे खेत, नदियों और वन जो क्षितिज के धुंधलेपन में नीले कोहरे में घुल रहे थे। अगला, बादल के एक टुकड़े के हटते ही हिम दर्शन। नौवां, पिघलते केसर जैसा ग्लेशियरों में डूबता सूर्य। दसवां, लाल कमल के फूलों जैसी बर्फ़। कोसी से कोसानी तक इन सभी दृश्यों ने लेखक को आकर्षित किया। आगे है, लेखक को ऐसा क्यों लगा कि वे किसी दूसरे ही लोक में चले आए हैं? तो उसका उत्तर आ जाएगा, सोमेश्वर की घाटी से चलने पर उत्तर दिशा में जब लेखक को कोसानी दिखाई दिया तो उसने देखा कि सामने की घाटी में अपार सौंदर्य बिखरा हुआ था। पर्वतमाला ने अपने आंचल में कत्यूर की रंग बिरंगी घाटी छिपा रखी थी।
पचासों मील चौड़ी यह घाटी, हरे मखमली कालीनों जैसे खेत, सुंदर गेरों की सिलाई काट कर बनाए हुए लाल लाल रास्ते, जिनके किनारे सफ़ेद सफ़ेद पत्थरों की कतार और इधर उधर से आकर आपस में उलझ जाने वाली बैलों की लड़ियों से नदी, इन सभी दृश्यों को देखकर लेखक को ऐसा लगा कि वे किसी दूसरे ही लोक में चले आए हैं। आखिरी प्रश्न है, लेखक को ठेले पर हिमालय शीर्षक कैसे सूझा? लेखक को इस शीर्षक को बिल्कुल भी ढूंढना नहीं पड़ा। यह शीर्षक उसके मन में बैठे बिठाए तब आया जब वह एक पान की दुकान पर अपने अल्मोड़ावासी मित्र के साथ खड़ा था कि तभी ठेले पर बर्फ़ की सिले लादे हुए बर्फ़ वाला आया। ठंडी चिकनी चमकती बर्फ़ से भाप उठ रही थी, उड़ रही थी। वे क्षण भर उस बर्फ़ को देखते रहे, उठती हुई भाप में खोए रहे और खोए खोए से ही बोले, यही बर्फ़ तो हिमालय की शोभा है। और तभी लेखक को ठेले पर हिमालय शीर्षक सूझ गया। आगे भाषा बोध है हमारे पास। निम्नलिखित में संधि कीजिए। हिम प्लस आल्य हिमालय, सोम प्लस ईश्वर सोमेश्वर, हर्ष प्लस अतिरेक हर्षतिरेक, वी प्लस आकुल व्याकुल। आगे है निम्नलिखित वाक्यांशों में, वेट अ मिनट, निम्नलिखित वाक्यांशों के लिए एक शब्द लिखिए। अच्छी किस्मत वाला खुश किस्मत, चार रास्तों का समूह चौरस्ता, अपने में लीन आत्मलीन, जहाँ कोई न रहता हो निर्जन, जिसका कोई पार न हो अपार, जिसमें कोई कलंक न हो निष्कलंक। आगे आते हैं दो दो पर्यायवाची शब्द, पहाड़ पर्वत गिरी, धरती भूमि भू, मुंह मुख आनंद, बादल मेघ घन, सूरज दिनकर भास्कर, कमल जलज सरोज, नदी सरिता तटिनी, हाथ हस्त कर। तो यहाँ पर हमारा ये जो पाठ है ये खत्म होता है। होपफुली आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो और चैनल को सब्सक्राइब करो टेंथ PSEB की तैयारी के लिए। Thanks for watching the video.